Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HPPWD में वर्क इंस्पेक्टर की वैकेंसी को लेके। तो जैसे कि आपको पता है कि लास्ट कैबिनेट हुई, वहाँ पे हिमाचल सरकार की तरफ से 25 पोस्टें जो हैं वो वर्क इंस्पेक्टर की अप्रूव करी गई हैं। और इससे पहले मैंने आपको बताया था कि 350 वैकेंसी का प्रपोज़ल है और इसमें आरटीआई के माध्यम से भी मैंने आपको बताया था कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की कितनी वैकेंसी जो है वो वेकेंट है और प्रमोशन वाली कितनी वेकेंट है। तो इस वीडियो में हम आर एंड पी रूल्स के बारे में भी बात करेंगे, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले अगर हम बात करें तो काफ़ी टाइम के बाद आपको वर्क इंस्पेक्टर की वैकेंसी देखने को मिलेगी। जब 2022 में इलेक्शन हुए थे उससे पहले जो था वो 39 जो है वो वर्क इंस्पेक्टर आउटसोर्स बेसिस पे रखे गए थे। अगर हम Qualification की बात करें तो यहाँ पे आपके पास जो है वो दो साल का आईटीआई का डिप्लोमा होना चाहिए सर्वेयर में, या तो आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो 50% यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है और 50% जो पोस्टें होती हैं वो प्रमोशन के माध्यम से फिल होती हैं। तो वर्क इंस्पेक्टर की जो है वो 25 वैकेंसी अप्रूव कर दी गई हैं। तो यहाँ पे जिन्होंने सर्वेयर आईटीआई कर रखी है सर्वेयर में वो भी एलिजिबल हैं, और इसके अलावा जिनके पास तीन साल का डिप्लोमा है सिविल में वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं जब भी ये वैकेंसी हमें देखने को मिलेगी। और एज का क्राइटेरिया भी यहाँ पे मेंशन है, Qualification के बारे में मैंने आपको बता दिया। और वैसे तो ये प्रपोज़ल 350 पोस्ट का था, लेकिन सरकार ने सिर्फ 25 पोस्ट को जो है वो अप्रूव करा। इसके बाद सिर्फ सर्वेयर की वैकेंसी बचती हैं जो कि अप्रूव नहीं हुई है। बाकी 30 पोस्टें जो है वो जूनियर ड्राफ्ट्समैन की भी अप्रूव हैं, यहाँ पे वर्क इंस्पेक्टर की भी अप्रूव हो चुकी हैं। और इसके अलावा आपकी कोई कन्फ्यूज़न है तो आपको नेक्स्ट वीडियो में या कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बता सकते हो, वहाँ पे मैं आपको रिप्लाई के माध्यम से बता दूँगा। और इसके बाद आपको नेक्स्ट एक वीडियो देखने को मिलेगी जहाँ पे हम वर्क इंस्पेक्टर इन जल शक्ति विभाग के ऊपर बात करेंगे कि वहाँ पे क्या कैडरे है और Qualification वहाँ पे क्या पीडब्ल्यूडी जैसी है या वहाँ पे डिफरेंट है Qualification, उन सब चीज़ों पे हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।